नमस्कार दोस्तों, लीगल टॉक्स बाय देसी कानून के हिंदी संस्करण में आपका स्वागत है। मेरा नाम Suyash Verma है और आज मैं आपसे किसी एजेंट या पावर ऑफ अटर्नी holder के जरिए प्रॉपर्टी खरीदते या बेचते समय क्या-क्या ध्यान में रखना चाहिए, इसकी चर्चा करूंगा। यह जानने के लिए मैं एक ऐसे केस के बारे में बात करूंगा जिसमें एक व्यक्ति ने एक ऐसी संपत्ति बेच दी जिसका वो मालिक नहीं था। आपको यह सुनने में अजीब लग रहा होगा कि कोई ऐसा कैसे कर सकता है, अगर कोई प्रॉपर्टी का मालिक नहीं है तो वो उसको कैसे बेच सकता है। यह समझने के लिए आप एक ऐसी सिचुएशन इमेजिन करिए जिसमें एक व्यक्ति जिसका नाम राज है वह विदेश में रहता है और वो अपनी इंडिया की एक प्रॉपर्टी को किराए पर देने या बैंक में गिरवी रखने के उद्देश्य से यहाँ पर अपने दोस्त शेखर के नाम पर एक पावर ऑफ अटर्नी एग्जीक्यूट कर देता है। लेकिन शेखर बेईमान निकलता है और वो बिना राज को बताए या उसकी परमिशन लिए एक अन्य व्यक्ति जिसका नाम श्याम होता है उसको यह दिखाता है कि पावर ऑफ अटर्नी से शेखर को राज की प्रॉपर्टी बेचने का भी अधिकार है और इस आधार पर वो श्याम को अंधेरे में रखकर वह प्रॉपर्टी बेच देता है। बाद में राज को पता चलता है कि उसकी प्रॉपर्टी शेखर ने बिना बताए श्याम को बेच दी। राज कोर्ट जाने की सोचता है। अब प्रश्न यह है कि क्या प्रॉपर्टी की ऐसी बिक्री लीगल और वैध है? इस सवाल का जवाब सुप्रीम कोर्ट ने कुछ दिन पहले उमादेवी नांबियार विरुद्ध थामारसेरी एवं अन्य नामक केस में दिया था। एंड थैंकफुली सुप्रीम कोर्ट के अनुसार इस तरीके से प्रॉपर्टी को बेचना लीगल या वैध नहीं है, क्योंकि कानून का यह एक मौलिक सिद्धांत है कि no one can pass on a better title than what he himself has. मतलब आप कोई ऐसी चीज दूसरों को नहीं दे सकते हैं जिसके आप स्वयं मालिक ना हो। इसको लैटिन में नेमो डैट क्वाड नॉन हैबिट भी कहते हैं। इसका अर्थ जानने के लिए हमें पावर ऑफ अटर्नी या मुख्तियारनामा या अधिकार पत्र का भी मतलब समझना होगा। आम भाषा में पावर ऑफ अटर्नी एक ऐसा दस्तावेज होता है जो किसी भी व्यक्ति को एक स्पेसिफिक या विशिष्ट उद्देश्य के लिए एजेंट बनने का अधिकार देता है और ऐसा एजेंट केवल वही काम कर सकता है जो स्पष्ट रूप से पावर ऑफ अटर्नी में लिखे गए हों। अगर किसी संपत्ति या प्रॉपर्टी को बेचने का अधिकार पावर ऑफ अटर्नी में नहीं दिया गया है तो एजेंट या पावर ऑफ अटर्नी holder ऐसी प्रॉपर्टी को नहीं बेच सकता है। आप भी अगर कभी कोई property power of attorney holder के जरिए खरीद रहे हों तो यह जरूर चेक कर लें कि पावर ऑफ अटर्नी स्पष्ट रूप से होल्डर या एजेंट को प्रॉपर्टी बेचने का और उसकी बिक्री का कानूनी रूप से रजिस्ट्रेशन कराने का अधिकार देती है या नहीं। यदि पावर ऑफ अटर्नी में बेचने के ऐसे प्रावधान या प्रोविजंस स्पष्ट रूप से मौजूद नहीं है तो ऐसी कोई भी प्रॉपर्टी खरीदने से बचें।
एवं ऐसी कोई भी बिक्री या प्रॉपर्टी सेल इसलिए भी लीगल या वैध नहीं होगी क्योंकि transfer of property act के सेक्शन 41 के अनुसार किसी एजेंट या खुद को मालिक के रूप में बताने वाले व्यक्ति द्वारा किसी भी प्रॉपर्टी की बिक्री तभी लीगल मानी जाएगी जब उस प्रॉपर्टी का खरीदार या परचेजर यह जानने का एक ऑनेस्ट एफर्ट या प्रयास करे कि एजेंट के पास संपत्ति बेचने का स्पष्ट अधिकार है या नहीं। यदि खरीदार वास्तविक मालिक या संपत्ति की स्थिति पता लगाने का कोई माकूल प्रयास नहीं करता है तो संपत्ति की ऐसी कोई भी खरीद विवाद की स्थिति में अदालतों द्वारा रद्द की जा सकती है। यहाँ माकूल प्रयास या ऑनेस्ट एफर्ट से यह मतलब है कि खरीदार को पावर ऑफ अटर्नी और प्रॉपर्टी से संबंधित दस्तावेजों में लिखे शब्दों को ध्यान से पढ़ना और समझना चाहिए और यह भी पता लगाने की कोशिश करनी चाहिए कि कहीं विक्रेता या सेलर नकली या जाली कागज तो नहीं दिखा रहा है। Seal, signature, stamp number, registration number, यह सब देख के और वेरीफाई करके यह पता लगाया जा सकता है कि प्रॉपर्टी के कागज या पावर ऑफ अटर्नी कूट रचित या नकली तो नहीं है। यह सब करना इसलिए जरूरी है क्योंकि अदालतों के सामने कानून की अज्ञानता कोई डिफेंस नहीं होती है और समय रहते जांच पड़ताल करना हमेशा भविष्य में काम आता है। ऐसी परिस्थितियों में जब मामला कोर्ट में जाता है, तब खरीदार को एजेंट से अपने पैसे वापस लेने के लिए यह दिखाना पड़ेगा कि उसके सामने तथ्यों या प्रॉपर्टी के दस्तावेजों को गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया और चीटिंग या मिसरिप्रेजेंटेशन करके उसे यह विश्वास दिलाया गया कि एजेंट के पास प्रॉपर्टी बेचने का स्पष्ट अधिकार है। अतः कोई भी प्रॉपर्टी के कागजों को लेके हमें बहुत ही सतर्क और सावधान रहना चाहिए। एक एक कागज को अच्छे से पढ़ें, क्योंकि बिना मालिक या ओनर हुए कोई भी प्रॉपर्टी नहीं बेच सकता है। और जहां कहीं पावर ऑफ अटर्नी इन्वॉल्व्ड हो, वहां यह जरूर देखें कि एजेंट को प्रॉपर्टी बेचने का स्पष्ट अधिकार दिया गया है या नहीं। मैं उम्मीद करता हूं कि किसी एजेंट या पावर ऑफ अटर्नी holder के जरिए प्रॉपर्टी खरीदते या बेचते समय क्या-क्या ध्यान में रखना चाहिए, यह इस चर्चा से स्पष्ट हुआ होगा। इस शो को सुनने के लिए धन्यवाद। लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट एवं शेयर करना ना भूलें। अगली बार फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।